Hello friends, welcome to my YouTube channel, मैं हूँ दिव्याश शर्मा, सर्दियों की चार महीने ये काड़ा पी लीजी, पूरा साल आपको दिल से सबंदित कोई समस्या नहीं हो सकती, हार्ट से सबंदित कोई समस्या नहीं हो सकती, आपको ये बता दो कि ये ने केवल हमारे दिल को तंदरुस्त रखता है, बलकि हमारी धमनियों में ब्लॉकर्स को पैदा नहीं होने देता, जोडों के अंदर जो वात रोग आ जाता है, वात पैदा हो जाती है, उसको दूर करने का काम करता है, ये हमारे खून को गाड़ा नहीं होने देता, इस काड़े को किस रोग में किस तरीके से लेना चाहिए कितनी मात्रा में हमको इसका सेवन करना है और इसके फाइदी क्या है इस वीडियो में जानते हैं सबसे पहले आपको बता दूँ कि ये काड़ा किस चीज से बनता है तो वो है अरजुन की चाल और लेने का तरीका आप जरूर जान लीजिए क्योंकि बहुत सारे इंसान इसे गलत तरीके से सेवन करते हैं जिसकी कारण इसका फाइदा नहीं ले पाते आप अरजुन की चाल को जितना ज़्यादा उबालेंगे जितना ज़्यादा बॉयल करेंगे उतने ही इसके ओशदिये गुन कम हो जाएंगे जितना कम उबालेंगे उतने ज़्यादा ओशदिये गुन इसकी अंदर रहेंगे तो आप क्या करिए अरजुन की चाल का पाउडर आधा जम बच लीजिए एक गिलास गुनगुने पानी के अंदर बिगो कर रखतीजे रात को और सुबह से हलका सा गरम करना है बस इतना हलका जितना आप पी सके उबालना नहीं है और चान कर इस पानी का सेवन कर लीजिए ऐसा करने से इसके सारे फाइदे आप ले सकेंगे तो अब फाइदों की सबसे पहले बात करें तो ये हमारे हार्ट के लिए तो सबसे फाइदे मंद है हार्ट की blockers को रोकने का काम करता है आयरवेद और हैमोपैथिक के अंदर अगर हार्ट की सबसे अच्छी दवाई की बात की जाए तो वो अरजुन की चाल का काड़ा ही है इसकी अंदर anti-oxidant property होती है anti-inflammatory properties होती है जो हार्ट की pumping को बढ़ाती है हार्ट को strength देती है ये हार्ट की blockage को reverse कर देती है हार्ट की अंदर जो inflammation आजाती है यानि सूजन आजाती है उसको दूर करने का काम करती है जिसकी कारन heart attack का खत्रा खतम हो जाता है एक चीज़ तो आपको पता ही होगी कि एक तो होती है रक्त यानि खून की acidity और एक होती है सीने की acidity जिसे हम normal acidity कहते है सीने की acidity इतनी जानलेवा नहीं है इतनी खतरनाक नहीं है जितनी की खून की acidity है क्योंकि खून की acidity जिस इंसान को हो जाती है उसको heart की समस्य हो जाती है और heart attack का खत्रा उसके अंदर उतना ही ज़्यादा बढ़ जाता है अगर आप सर्दियों के चार महीने ये अरजुन की चाल का काड़ा इसी तरीके से पीते हैं तो ये हमारे खून की acidity को खतम कर देता है और इसका सबसे बड़ा एक और गुन है वो है जितने भी वाट के रोगाते हैं अगर आपके जोडों में दर्द हो रहा है आपके हर एक जोड में दर्द रहता है तो आपको वाट से सबंदित समस्या है और वाट को दूर करने के लिए अरजुन की चाल का काड़ा आप चार सबह खाली पेट ज़रूर करना है इसके लवा कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनकी हड्यां बछ जल्दी क्रैक हो जाती है अंड्यां बहुत तूटती है अंड्यां बहुत कम जोर है तो आपको अरजुन की चाल का काड़ा ज़रूर पीना है एक और इसके फायदे की बात करो त तो जिनके अंदर शुक्रानों की कमी हो चुकी है, तो उनको इस काड़े का सेवन दिन में दो बार ऐसे ही बना कर पीना है। कुछ लोग ऐसे जिनकी किड्नी अच्छे से काम नहीं करती, जिसके कारण उनके बॉड़ी में पानी स्टोर होने लगता है और सूजन आ जाती है शरीद पर, तो भी उनको इसी काड़े का सेवन दिन में एक पार करना है, आपको बहुत फाइदा मिलेगा। चहरे की बात करें, सुन्दर्ता की बात करें, तो अरजुन की चाल का काड़ा सुन्दर्ता भी देता है, फेस पर ग्लो भी देता है, आपको क्या करना है, अरजुन की चाल का पाउडर लेना है, आदा चमच, और उसके अदर एक चमच शैद मिक्स कर दीजिए, ऐसा एक पेस तयार कीजिए, और अपने face पर apply कर लीजे रात को लगाएगे और सुबह इसको wash करना आप देखेंगे कि चेहरे पर glow आजाएगा जो pimples है वो दूर हो जाएगे तो ये बहुत ही फाइदे मंद है यानि ये कह सकते हैं कि अगर आपने चार महीने सर्दियों के चार महीने इस अरजुन की चाल का काड़ा पी लिया तो दिल से समन्दित कोई समस्या नहीं होगी ना ही कोई ऐसी समस्या होगी जो कि आपका खून गाड़ा होने से होती है ना ही कोई वात के रोग होंगे ना ही bad cholesterol बढ़ेगा तो यह बहुत ही खास information है अगर आपको यह information अच्छी लगी तो like जरूर करिएगा और अपने friends के साथ जरूर share करिएगा और अगर आपके कोई भी सवान है तो आप जरूर पूछिए आपके हर एक सवाल का जवाब भी जरूर दिया जाएगा अगर आपके कोई ऐसे सवान है जो आप मुझे comment नहीं कर सकती तो आप मुझे mail कीजिए मेरी gmail ID है divyadhavanhealthtips at gmail.com मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए stay healthy, always be happy thank you for watching my video, okay bye